आप हैं इंडिया टाइम्स के साथ, खबरे सच के साथ उग्योग मंतरी विपल गोयल में वकफ बोर्ड के चेर्मेन रहीशा खान सम्मानित करेंगे इस चोटी को फते करने वाले पांच सदस्य दल में मेवाद के गाउं इंडाना निवासी आमिर सोहिल सामिल था आमिर सोहिल के पिता मुबीन खान ने बताया कि उनके बेटे ने 8 जून को पांच सदस्य परवतरोई दल के साथ परतमिस्तान प्रापकर मांटेन हिमाली की चोटी पर तिरंगा फैराया है गाउं इंडाना में मेवाद जिले में खुशी की लहर है बीते वर्च 28 दिसंबर को केदार काटा की चोटी पर फते हासिल करने वाले आमिर सोहिल को उस वक्त पुनाना के विदायक रहीसा खान ने 1,21,000 रुपे देने की गोश्ण की थी जो आज तक नहीं मिले इसे लिकर परवतरोही आमिर नाराज लगपत चोख से पटोधी चोख विजे चोख तावडू पर आयोजित रहागीरी कारी कर्में लोगों ने जमकर्मस्ती करते हुए संदे को फंड़े के रूप में मनाया रहागीरी कारी कर्म में सांस्किर्टिक कारी कर्म के साथ साथ मुक्यबाजी, रसी कूद, रसाकसी, स्केटिंग वर योगा, आदी केलों का भी लोगों ने भरक पूरानत दिया इन एकोर्स के एन 32 विमान दूर वेटना में हर्याना के मुक्यमंत्री मनोवलाल खटर पलवल के लेटिनेंट आसीस तवर के घर पर गए और परीजनों का ठाटस बंधाया जिला पलवल के गाओं दीगोट के रहने वाले थे, मुक्यमंत्री ने कहा कि इस दुख की घड़ी मन सरकार परीजनों के साथ है आसीस ने बहुत छोड़ी सी उम्र में अपनी काबिलियत की चाप सो कामा वैपार संग के अध्याउष गटनास्तल पर पहुँचे आसपास के CCTV कैमरे में टार्टा 407 गाड़ी कैद हो गई मिल्क पाउडर के एक कट्टे की कीमत करीब 7000 रुपे पताई तो ये टाइम में आज के लिए बस इतना ही मेवात की सारी बड़ी ख़बरे पढ़ने और देखने के लिए मेवाताइम्स डाट कॉम लोग इन करें फेस्बूक पेस फोलो कर ले और एप को प्ले स्टोर से डाउनलोड करें हमें आख यूट्यूब पर देखें तो सब्सक्राइब और लाइक शेर करें साथी बेल आइकोन को जरू हिट का दे